देश में इन दिनों किसान आंदोलन चर्चा का विषय है और पूरे देश की निगाहें इस समय पर किसानों के चल रहे आंदोलन पर है। लेकिन अब बात यहाँ पर यह आती है, जो दो डिमांड्स की मैं यहाँ पर खास तौर के ऊपर पे बात करूँगा। पहली है MSP की गारंटी। MSP की गारंटी काफी अहम है, इसको सभी सरकारें भुनाने की भी फिराक में है। अब MSP की गारंटी विपक्ष की पार्टी ने कह दिया कि जी ठीक है जी, हम आपको MSP की गारंटी देती हैं, हम किसानों के साथ हैं। मैं बात कांग्रेस की और अन्य विपक्षी दलों की कर रहा हूँ। लेकिन अब यहाँ पर सोचने की बात है कि किसानों को तो MSP की गारंटी मिल गई, क्या खरीदार भी MSP के ऊपर पे सिर्फ और सिर्फ MSP के ऊपर फसलों को खरीदेगा? उस पर बाजार के अंदर जो तेजी का माहौल होगा उसका असर नहीं आएगा? क्या कारोबारी नहीं खड़ा होगा कि जी हमें भी तो MSP पर खरीदने का अधिकार है, फिर हम बाजार के अंदर में MSP के ऊपर का दाम क्यों दें? यह एक बड़ा गंभीर विषय यहाँ पर है जिसे कोई भी किसान एसोसिएशन या किसानों का जो नेतृत्व इस समय पर कर रहे लोग हैं वो उन्होंने ने शायद नहीं सोचा, और शायद राजनीतिक पार्टी के दिमाग में भी ये बात जहन में नहीं आई होगी कि भाई आपको अगर price के गिरने का अगर नुकसान होता तो price के बढ़ने का जो इंसेंटिव है वो इंसेंटिव भी तो आप ही लेकर के घर जाते हो। अगर आज आपको कॉटन के प्राइसेस अच्छे मिल रहे हैं या आपको आपके धान की कीमत अच्छी मिल रही है तो वो देने वाला कौन है? वो देने वाला बाजार है, क्योंकि बाजार इस चीज को तय कर रहा है। अब यहाँ पर बात यह आ जाती है कि जब बाजार ही तो यह तय करे कि जब price बाजार के अंदर में अगर डिमांड नहीं है तो price नीचे भी आ सकते हैं। अगर देखा जाए तो इनडायरेक्ट ये जो एक्सपेंडिचर है, ये जो MSP का जो खेल है, ये जो MSP की जो गारंटी है, इसका लोड अल्टीमेटली आएगा किस पर? कंज्यूमर पर ही आएगा। और कंज्यूमर कौन है? कंज्यूमर में तो किसान भी आता है। अरे भैया, जब आपका इंडस्ट्रियल प्रोड्यूस बढ़ जाएगा, उसकी कॉस्ट इंक्रीज कर जाएगी, तो फिर आपके घर पहुँचने वाली चीज की कीमत भी तो बढ़ेगी। हर एक किसान हर आइटम तो नहीं उगाता, कपड़ा तो उसको बाजार से ही लाना है। अगर उसका कॉटन अगर बाजार के अंदर में महँगा बिक रहा है तो कॉटन से बनी हुई चीज भी तो महँगी बाजार के अंदर आएगी और उसको वो खरीदेगा भी महँगा ही। ये एक सर्कल है, इस सर्कल को, इस इकोनॉमिक्स को समझना पड़ेगा। दूसरी यहाँ पर महत्वपूर्ण बात क्या है, इससे इंडस्ट्रीज काफी प्रेशर में रहेंगी। पहला, कि जब कीमतें ऊपर होंगी तो इंडस्ट्रियलिस्ट को हाई price तो देना ही पड़ रहा है और उसके नीचे आप एक बेंचमार्क लगा देना चाहते हो कि इससे नीचे आप प्रोडक्ट को, प्रोड्यूस को परचेज नहीं कर सकते। दूसरा महत्वपूर्ण यहाँ पर जो एस्पेक्ट है, दूसरा महत्वपूर्ण एस्पेक्ट यह निकल करके आता है कि बाजार, चाहे आज का जो सिनेरियो है उसको देख लीजिए, आप 200 साल पहले चले जाएँ, आप 500 साल पहले चले जाएँ, आप हड़प्पा संस्कृति पर चले जाएँ, आप सिंधु संस्कृति पर चले जाएँ, वहाँ पर भी जब हाट लगते थे, कृषि हाट लगते थे, तब भी कृषि उत्पादों का जो मूल्य था वो बाजार ही तय करता था। अदरवाइज बाजार की इकोनॉमिक्स ही बिगड़ जाएगी, नहीं तो जो बाजार का जो मैकेनिज्म है वही बिगड़ जाएगा। विदेशों के अंदर भी अगर आप देखेंगे तो agriculture प्रोड्यूस की कीमतें बाजार ही तय करते हैं। किसी भी बाजार को उठा करके देख लीजिए। अब यहाँ पर यह बात समझने की है, क्या इस एस्पेक्ट को हम लोग देख रहे हैं? क्या विपक्ष ने या जो किसान आंदोलन पर बैठे हैं उन्होंने इस पहलू की तरफ देखा है कि इसका प्लस माइनस क्या होगा? अगर price जब आपके नीचे आते हैं और जब आपका प्रोड्यूस लो price के ऊपर पे बिकता है, मैं सिर्फ कुछ गिनी चुनी 23-25 कमोडिटीज की बात नहीं कर रहा, ऐसी बहुत सारी कमोडिटीज हैं। आलू का आप price देखिए, टमाटर देख लीजिए, प्याज देख लीजिए, इनका कोई MSP नहीं है, लेकिन ये बाजार तय करता है कि उसकी कीमत कब 300 रुपए होगी, कब 30 रुपए होगी, कब 10 रुपए होगी। हमें सरकार से डिमांड करनी चाहिए एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए कि जब price नीचे आ जाएँ तब आपके पास ऐसा मैकेनिज्म हो कि आप अपने प्रोड्यूस को वहाँ पर स्टोर कर सकें, उसका रख रखाव कर सकें, ताकि जब बाजार नॉर्मल आएगा या आपको अच्छे दाम मिलेंगे तब आप उन प्राइसेस के ऊपर, अच्छे बढ़े हुए प्राइसेस के ऊपर अपने प्रोड्यूस को निकाल दें। इसकी तरफ ध्यान देने की जरूरत है। आपको सरकार से ये डिमांड करनी चाहिए कि आपको क्लस्टर जोन ऐसा डेवलप करके दे कि वहाँ पे इंडस्ट्रीज डेवलप हो और उस इंडस्ट्रीज के बीच में आपकी भागीदारी सुनिश्चित हो।
चूँकि आप कोई भी काल उठा करके देखेंगे, चाहे सिंधु घाट, सिंधु काल को उठा लीजिए आप, जिस समय पर सिंधु संस्कृति विकसित थी, जिस समय हड़प्पा संस्कृति विकसित थी, उस समय पर भी अगर आप देखेंगे तो बाजार कृषि उत्पादों का जो हमेशा से भाव है वो बाजार ही डिमांड और सप्लाई के मैकेनिज्म के साथ में तय करता रहा है। और जिस MSP की आप बात कर रहे हो, निश्चित तौर के ऊपर हो सकता है कि इसके बहुत सारे ऐसे डीप पॉइंट्स होंगे जहाँ पर जो अर्थशास्त्री हैं उनके मंथन का होना बहुत जरूरी है। जी हां, निश्चित तौर के ऊपर पे जो सरकार की गाइडलाइंस आई थी, जो स्वामीनाथन रिपोर्ट जो आई थी, उन्होंने जो गाइडलाइंस दी थी, उन उन गाइडलाइंस का इंप्लीमेंटेशन होना चाहिए। लेकिन समय और जो डिमांड और सप्लाई है और जो सिनेरियो है, जब समय बदलता है तो आपको अपने विचार और उस हिसाब से अपनी स्ट्रेटजीज को भी बदलना पड़ता है। यहाँ पर भी वही फॉर्मूला अप्लाई होगा, क्योंकि जिस डायरेक्शन की तरफ इस समय पर ना सिर्फ देश आगे बढ़ रहा है बल्कि सभी इकोनॉमिक्स आगे बढ़ रही हैं, सभी अर्थव्यवस्थाएँ आगे मूव कर रही हैं, उसके मुताबिक आज के सिनेरियो के हिसाब से आपको सोच रखनी होगी। आपको सोच रखनी होगी कि एग्रीकल्चरल आने वाला समय, इसमें कहीं कोई दोहराई नहीं है कि आने वाले 10 साल आप लिख करके ले सकते हैं कि 10 साल agriculture के हैं। एग्रीकल्चरल बाजार इस समय पर उठने वाला है और उठेगा। और मुझे नहीं लगता कि पिछले कई 3-4 सालों के अंदर में किसानों को गेहूँ के क्या अच्छे प्राइसेस नहीं मिले, या आपको कपास, नरमा कपास के अच्छे प्राइसेस नहीं मिले, आपको क्या सोयाबीन 6000 रुपए के भी ऊपर जाता हुआ दिखाई नहीं दिया। ये सब किसने तय किया था? क्या ये सरकार का तय किया हुआ price था? नहीं, ये बाजार ने तय किया था। तो बाजार को ही तय करने देना चाहिए डिमांड और सप्लाई। और इसको भी आपको जहन में रखना चाहिए कि जो एग्रीकल्चरल लैंड्स हैं वो लगातार सिकुड़ रही हैं, एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस की कीमत बढ़ने वाली है, लोगों की ईटिंग हैबिट्स चेंज हो रही हैं, लोगों की ईटिंग हैबिट्स चेंज होने से आपके पास में कीमत उसकी ठीक जा रही है। इंडस्ट्रियलाइजेशन उसका कैसे हो सकता है, उस प्रोड्यूस को हम एंड यूजर तक किस फॉर्म के अंदर में पहुँचा सकते हैं, ये ज्यादा जरूरी है।
आपको यह देखना होगा, किसानों को इसके अंदर में साथ आना होगा। निश्चित तौर के ऊपर सरकार की इसमें बड़ी अहम भूमिका रहने वाली है कि जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है उसकी फॉर्म को चेंज करके उसकी शेल्फ लाइफ को कैसे बढ़ाया जा सके, उसकी, उसका कन्वर्जन कैसे किया जा सके। ये अगर सक्सेसफुल हो जाता है मॉडल, तो ये जो आज समस्या हम अपने इर्द गिर्द देख रहे हैं, जिसकी वजह से फिर से एक बार दिल्ली चौक हो गई, जो टेंशन्स यहां पर देखने को मिली हैं, वो शायद नहीं होंगी और भविष्य में MSP को लेकर के कम से कम लड़ाई नहीं होगी। प्रत्येक किसान को यह आवश्यकता होनी चाहिए सरकार की तरफ से समझाने की कि प्रत्येक किसान तक यह मैसेज लेकर के क्रिस्टल क्लियर मैसेज पहुंचाए कि बाजार के अंदर उतार और चढ़ाव, जैसे आपके हार्ट की बीट, हार्ट बीट जिसको हम बोलते हैं, उसको जब हम देखते हैं कि स्क्रीन के ऊपर तो अप डाउन अप डाउन कर रही है, यानी कि वो परफेक्ट हेल्थ है। अगर वो बहुत ज्यादा ऊपर चली जाती है तो उसकी हेल्थ खराब है, अगर वो बिल्कुल नीचे आ जाती है तो हेल्थ खराब है, और अगर बिल्कुल स्टेबल हो गई तो आदमी डेड है। इसी तरीके से बाजार है, बाजार का नियम ही उतार और चढ़ाव है। अगर बाजार में उतार चढ़ाव नहीं आएगा तो यह बाजार पंगु हो जाएगा, यह बाजार बीमार हो जाएगा और यह बाजार डेड हो जाएगा, मृत हो जाएगा। तो इन एस्पेक्ट्स की तरफ ध्यान देने की आवश्यकता है। रही बात तीसरी कि क्या किसानों का ऋण माफ होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। बिल्कुल अगर सिनेरियोज और सरकार की अगर पॉकेट अलाउ करती हो तो रिलैक्सेशन किसानों को जरूर मिलनी चाहिए, उस तरफ सरकार को ध्यान देना चाहिए। अब रही बात कि फ्यूचर क्या है, मैं फिर से कहूंगा किसान भी इस बात को जान रहा है, पहचान रहा है। आज अगर हम गांव में जाकर के देखते हैं तो किसान की हालत आगे से बेहतर हुई है, इस बात से किसान भी इनकार नहीं कर सकते। रेवोल्यूशंस आ रहे हैं, agriculture के अंदर भी बड़े-बड़े रेवोल्यूशंस आ रहे हैं, आपके खेत की उत्पादन क्षमताएं बढ़ी हैं, क्वालिटी बढ़ी है, एक्सपोर्ट बढ़ा है। आपको जरूरत है बाजार की। आप सरकार पर बाजार बनाने के लिए दबाव बनाइए, आप बाजार को खड़ा कीजिए, आप बाज-, नए बाजार तलाश कीजिए, उसकी आवश्यकता है, ताकि आपके पास सिर्फ MSP ही नहीं, उससे कई गुना ज्यादा अच्छा दाम आपकी फसल का पहुंचे।
इस बात को जरूर आपको सोचना होगा कि क्या इंडस्ट्रियलिस्ट MSP पर ही फिर आपकी फसल को खरीदे, बढ़े हुए दामों पर नहीं? तो इस पर विचार करना जरूरी है।